बच्चों, I am back with Hindi story. So आज की स्टोरी का नाम है नकलखोर गधा। हाँ जी हाँ जी। तो शुरू करें। एक बार एक गांव में एक गधा रहता था। वो गधा हर रोज खेत में जाके हरी हरी घास खाता था। Yum yummy yummy for my tummy. रोज वो घास खाता था, लेकिन घास के साथ साथ वो हरी हरी सब सब्जियां भी खा जाता था। इसलिए गांव वाले उसे भगा देते थे। हटो हटो यहाँ से हटो, और उसको भगा देते थे। एक बार गधा चलते चलते गांव के पास वाले जंगल में गया। वहां उसने देखा एक शेर की खाल पड़ी थी। तब गधे ने सोचा, अरे ये तो शेर की खाल है, क्यों ना मैं इसे पहन के शेर बन जाऊं। और वो नकलखोर गधा ने शेर की खाल पहन ली और वो समझ बैठा कि मैं शेर बन गया। और फिर वो खेत में फिर से गया और घास खाने लगा। सब लोग ने उसे देखा तो सबको लगा ये तो शेर आ गया। अरे भागो भागो, ये तो शेर आ गया। और फिर ये गधे ने आराम से घास खाई, सब्जियां भी खाई। मजे हैं भाई मजे हैं, खाना खाने के मजे हैं। और वो रोज अच्छी अच्छी घास सब्जियां खा जाता था। एक दिन इसी खेत में एक दूसरा गधा आया, वो भी घास खाने आया। घास खा के जब उसका पेट भर गया तब उसने जोर से आवाज लगाई, हाँ ची हाँ ची। और तभी शेर की खाल में गधा आया और उसे भी मन हुआ, अरे ये तो मेरा फ्रेंड है, मुझे भी इसकी तरह गाना गाना है। और उसने भी शुरू कर दिया, हाँ ची हाँ ची हाँ ची। और तभी सब गांव वाले आ गए और सबको पता चल गया कि ये शेर की खाल में गधा है। और सब ने मिलके उसे डंडे से बहुत मारा। हटो यहाँ से, ये कोई शेर नहीं है, भगाओ भगाओ भगाओ। और वो भाग गया। तो इस स्टोरी से हमें क्या सीख मिलती है बच्चों? हम जैसे भी हैं वैसे ही रहना चाहिए, हमें किसी की नकल नहीं करनी चाहिए। तो children, please like, share and subscribe to my channel if you enjoy my stories. Bye bye children.